हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? सर आज की वीडियो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो जो है मैं पहले क्लियर कर देता हूँ ताकि बच्चों का टाइम वेस्ट ना हो। ये वीडियो है semester 3 वाले स्टूडेंट के लिए, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, ठीक है, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो चाहे स्टूडेंट bcom ऑनर्स का हो। सर ये क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये मैं बताना चाहूँगा। आपका इंटरनल एग्जाम जो होने वाला था वो आ गया है आपके डैशबोर्ड पे भी, आप सभी ने लॉगिन भी कर लिया होगा। फॉरगॉट पासवर्ड करके आपको लॉगिन करना है। मैं Shiksha Dham अपने टेलीग्राम चैनल पे मैंने लिंक भी दे रखा है, जो भी आप जहाँ पे भी लॉगिन करेंगे उसका, और आपको du की तरफ से भी लिंक आया हुआ है। आज की वीडियो में काफ़ी सारे बच्चों का है कि इसका सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन दे दो सर। तो मैंने पूरा का पूरा सॉल्यूशन किया, सब कुछ मैंने एक्यूरेट करके देखा और आपका पेपर जो है मैं थोड़ा क्लियर कर दूं, आपका पेपर ये है 70 मार्क्स का, ठीक है, 70 मार्क्स का। इसमें से आपको पास होने के लिए 28 मार्क्स चाहिए और du के sol में जो प्रिंसिपल सर ने उन्होंने क्लियर कर दिया है कि अगर आप इंटरनल में नहीं पास होंगे तो आप फेल ही माने जाएंगे, फाइनल में भी फेल भी हो जाएंगे एक तरीके से। यहाँ पे आपके पास यानी देना बहुत जरूरी है। तो मैं सिर्फ फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा रहा हूं तो मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करूंगा, अदर टीचर जो मेरे पास पढ़ा रहे हैं वो अदर सब्जेक्ट्स की बात करेंगे। अब रही बात सर, ये एग्जाम, एक एग्जाम को आप दो बार दे सकते हो। सबसे पहले आपके पास जो टाइम है वो लगभग 15 दिसंबर तक का आ गया होगा नोटिफिकेशन आपके पास। 15 दिसंबर तक आप कभी भी एग्जाम दे सकते हो और जब आप एग्जाम दे दोगे 15 दिसंबर तक, फिर क्या रहेगा उसके बीच में ऐसा नहीं है, जैसे ही आपने क्वेश्चन को, अ, अटेम्प्ट करने की कोशिश किया वहीं से आपका 45 मिनट्स आपका चालू हो जाएगा, 45 मिनट ना चालू हो जाएगा और 45 मिनट में आपको वो एग्जाम करना है। आपने मान लो जल्दी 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 एग्जाम कर दिया या कुछ क्वेश्चंस आपको नहीं मिल पाए तो आप गलत कर दिया और लगते हैं आपके मार्क्स इंस्टेंट मिल रहा है आपको, जैसे ही करोगे उसी टाइम नंबर मिल जाएंगे। और मार्क्स मिलने के बाद साइड में बुक टाइप का है, मैंने पहले भी बताया कैसे होगा तो मैं बता दूंगा। जैसे ही आपको मार्क्स पता चलेगा और आपको लगता है कि यार मेरे तो कम नंबर आ गए, इससे अच्छे आ सकते थे, तो आपको एक बार और री अटेम्प्ट करने का मौका दिया जाएगा। जैसे ही आप री अटेम्प्ट करोगे और सेम क्वेश्चन रहेगा, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन चेंज रहेगा, सेम क्वेश्चन रहेगा। जैसे ही आप री अटेम्प्ट करोगे तो आपकी जो पहले की गलतियां थी उस गलती को आप सुधार लोगे। मैं तो कहूंगा करने का क्या तरीका है, फर्स्ट टाइम जब आप कर रहे हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, और लेने के बाद आपके पास क्वेश्चन हो जाएगा। अगर जितने कम मार्क्स आते हैं फिर एक बार प्रूफिंग करके फिर दोबारा अटेम्प्ट कर लीजिए, आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। बाकी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मैंने पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट कर दिया है जिसके अंदर मैंने काफी बार वेरीफाई भी किया, I don't know, मुझे नहीं पता। जब मैंने 70 नंबर का ये पूरा का पूरा पेपर दिया, मैंने वेरीफाई काफी कर लिया, तो मेरे जो मार्क्स जिस बच्चे के मैंने करके देखे थे 68 नंबर ही आ पाए। एक क्वेश्चन कौन सा मिस्टेक से रह गया है या गलत ऑप्शन टिक हो गया है, मेरे को समझ में नहीं आया, मैंने ज़्यादा टाइम भी नहीं लगाया। तो जो मैं आपको सॉल्यूशन यानी जो क्वेश्चंस मैंने किए हैं वो पूरा का पूरा मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको। That is वो कितने का होगा आपका 68 मार्क्स आएंगे। आप ये मत बोलिएगा सर आपने दिया तो 70 में से 70 आने चाहिए, मैंने भी काफी ढूंढा, अब du ने क्या आंसर उसमें टिक कर रखा है I don't know, जितना मुझे पता चला है वो मैंने बता दिया। सर आंसर कैसे मिलेगा और कब मिलेगा इसका सॉल्यूशन, सिंपल सी बात ध्यान से देखिएगा, क्योंकि देखो एक तरीके से जो मैं आपको चीजें बता रहा हूं, वैसे internal assignment है, बच्चा ओपन बुक एग्जाम के तरीके से देगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी एक तरीके से ये कहीं ना कहीं अच्छी चीज नहीं है, आप भी सोचो। लेकिन बच्चे ऐसे भी हैं sol के अंदर जिनको कुछ बताया ही नहीं जाता, तो उनको पता भी होना चाहिए, दोनों चीजें हैं। तो मैं इस मेन चैनल पे इसका वीडियो नहीं डालूंगा सॉल्यूशन का। आपको सिंपल सा एक काम करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, कॉन्टैक्ट नंबर, आपको क्या करना है, हमारे Shiksha Dham चैनल को सब्सक्राइब करना है पहले तो। देखो क्योंकि आप ना सब्सक्राइब नहीं करते हो, मेरे 50% व्यूअर ऐसे हैं जो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो semester 3 वाले समझ लो, आपको सब्सक्राइब करके स्क्रीनशॉट लेके जो नंबर है उस पर भेज दीजिए, फिर वहां से आपको एक लिंक मिलेगा जहां पे पूरा का पूरा पेपर का सॉल्यूशन मिलेगा। और आप सभी बच्चे से एक रिक्वेस्ट है, आप प्लीज इस लिंक को ज्यादा शेयर मत करिएगा, प्रॉब्लम हो सकती है। मैं मेन चैनल पे तो वैसे नहीं डाल रहा, मेरा एक सब्सिडरी चैनल एक और है Shiksha Dham 12th करके, मैं वहां वीडियो वो अपलोड कर दूंगा अच्छे से, और आप वहां से देख सकते हैं पूरा वीडियो मैं अच्छे से। अभी क्लास आएगी तो उनके साथ में वीडियो बनाऊंगा और उसके साथ आप वहां पे सारे क्वेश्चंस टिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। सारे क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट हैं, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का है चाहे बच्चा bcom ऑनर्स का है, दोनों में सेम ही क्वेश्चन आए हुए हैं। मैंने ये भी ऑथेंटिकेट कर लिया, कोई फर्क नहीं है। री अटेम्प्ट करेंगे तब भी आपको सेम ही क्वेश्चन मिलेगा। तो होपफुली आप समझ पा रहे होंगे मेरी मजबूरी को। तो भाई आपको मिलेगा कैसे सर? सिंपल सी बात है, चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। मैं बता भी देता हूं भाई, बच्चे ना थोड़ा सा ना बहुत भोले हैं, कैसे करना है, जैसे मान लेते हैं ये Shiksha Dham, आप ये वीडियो देख रहे हैं और आप लिख के भेज दीजिएगा उस नंबर पे सॉल्यूशन, एक नए न्यू लिंक मिल जाएगा आपको। जैसे ये चैनल है, देखो मैंने अपना चैनल खुद सब्सक्राइब कर रखा है, मैं अनसब्सक्राइब करके बता देता हूँ कैसे होगा अनसब्सक्राइब। तो आप जैसे भी जाएंगे, कोई भी वीडियो देखते हैं, सपोज करते हैं, भाई मेरे को मेरी वीडियो नहीं चलानी आ रही, अभी मैंने एफएम के बारे में आपके बताया था, एफएम का ही चला लेते हैं। नाउ आपको सब्सक्राइब करना है और कैसे दिखेगा सब्सक्राइब, और बेल आइकन वगैरह सब्सक्राइब करके, और वैसे दिख जाएगा कि यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा। अगर अनसब्सक्राइब करते हैं हम तो यहाँ सब्सक्राइब का बटन आएगा, अगर सब्सक्राइब कर देंगे तो नहीं आएगा। तो आपको इसका स्क्रीनशॉट ऐसे ले लेना है और ये स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप नंबर पे आपको भेज देना है, आई सब्सक्राइब, और उसके साथ साथ आपको वो लिंक इंस्टेंट क्या होगा, प्रोवाइड हो जाएगा। ईमानदारी के साथ बहुत सारे व्यूअर, मैं देखो वैसे भी मैं बताऊं ना तो बस मैं ये बोल रहा हूँ कि सब्सक्राइब कर लोगे तो थोड़ा सा ऐसा मोटिवेशन। देखो आज ही टेस्ट आया और मैंने लग के मेहनत करके आपका आज ही टेस्ट सॉल्व कर दिया और आज ही आपको वो सारी चीज़ें मिल रही है। और धीरे धीरे अगर आप ये करोगे तो ऐसे में प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग हो गया या बिजनेस स्टैट्स हो गया, बिजनेस मैथ्स हो गया, और भी सब्जेक्ट का मैं आपके लिए लेके आऊंगा। लेकिन मोटिवेशन के लिए तो कुछ हो ना, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके और लाइक जरूर करना है, वीडियो को सब्सक्राइब भी करना और भेज दीजिए। और उसके बाद आपको दूसरा लिंक मिलेगा, वहां पे आपको पूरा डिटेल सॉल्यूशन गिवन है, एक एक करके आप इजीली पॉज करके नोट करके टिक कर सकते हैं, ठीक है ना, वीडियो देख के। तो ये चीजें हैं और स्क्रीनशॉट भी मैं ले सकते हैं, वहां पे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने सारी चीजें आपके लिए बताना था जो कि मैंने बता दिया, तो कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much.